हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू इजी स्टेडी दोस्तों अर्धवासिक परीच्छा वर्स एक्किस बाइस कच्छा बार्वी विशाय अर्थ सास्तर का ओरीजिनल जी या रियल कोश्चन पेपर इजी स्टेडी लेकर आप तक आ चुका है दोस्तों आपको आपको किसी प्रकार के संदेव में नहीं रहना कि या कोश्चन आएगा या नहीं आएगा या बिल्कुन आएगा ही आएगा इसलिए आपको सबसे अंत में वीडियो लाया गया है क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपके पास वो कोश्चन पेपर पहुंचे जो एकदम रियल हो तो चलिए दोस्तों आपको मिल जाएंगे अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो अबजेक्टिव के इंपोर्टन वीडियो को जाके देख लीजे चैनल पर साथ ही आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोइन कर सकते हैं क्योंकि वहां लेटेस्ट अपडेट छोटी से चोटी और बड़ी से बड आपको बताने क्योंकि हमने पूरे अबजेक्टिव का वीडियो बना के रखा है तो आप लोग उसको जरूर देखे क्योंकि वहीं से आपका 28 में से 25 नंबर वहीं क्लियर हो जाएगा सेकेंड कोश्चन है दोस्तों निम्न में से किस अर्थ व्यवस्था में निजी छेत्र एवं सारुजनिक छेत्र का सह अस्तित्त पाया गया है मैं आपको कोश्चन इसलिए पढ़के बता रहूं क्योंकि आपको कोश्चन में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना आए तो फिर से बता देता हूं निम्न में से किस अर्थ व्यवस्था का निजी छेत्र एवं सारुजनिक छेत्र का सह अस्तित्त पाया गया है ठेड़ कोश्चन है जब कुल उप्योगिता अधिक्तम होती है तो लागत उप्योगिता क्या कहलाती है आपको ये बताना है चौथा है ऐसी वस्थु जिनका एक दूसरे के बदले प्रयोग किया जाता है उनको क्या कहते हैं आपको पताना है पाचमा अबजेक्टिव आपका की मां की कीमत लोच कितने प्रकार की होती है मा की कीमत लोच से क्या अभी प्रयास है तो यह आपके objective question है आप लोग इन सभी आंसर आपको पिछले वीडियो पे दिया जा चुका है जिसमें पूरे objective आपको clear कर दिये गए है आँगे बढ़ते हैं रिक्तिस्थान तो पहला है पैमाने का प्रतिपल का संबंद डेश डेश है सेकंड है लागत फलन में लागत डेश डेश का फलन होती है ठेड़ question है दूद जैसी वस्तूओं के लिए पूर्ती की लोच होती है चौथा question है वस्तू की कीमत का निर्दारन दोनों मांगता था डेस दौरा होता है तो आपको इसके पूरे आंसार उसमें मिल जाएंगे अंगला question है वस्तुओं के लिए कीमत को निमनता सीमा को भी कहा जाता है ठीक वस्तुओं के लिए कीमत की निमनता सीमा को भी कहा जाता है तो आप लोग देख लीजेगा इसके भी आंसर आपको सारे मिल जाएंगे उसको आप देखें सही जोड़ी अब हम पिछला वीडियो अगर आप दे वीडियो देखिए इसी प्रकार से सत्ता सत्त है और एक वाक में उत्तर आप लोग देख लीजे दोस्तों ये पूरा एकदम बताया जा चुका है आप लोग उस वीडियो को जाके देखिए अब सीधे अपन आगे बढ़ते हैं देखते हैं इंपोर्टेंट कोश्चन जी हां लेकिन दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग लाइक भी करते रहे हैं तो चलिए देख लेते हैं चाटमा कोश्चन कहते हैं बजार अर्थ वश्ता किसे कहते हैं इसी में अत्वा वेश्टी अधसास का अर्थ लिके सात्वा कोश्चन उपयोगिता क किसे कहते हैं इसी का अत्वा सीमान दूपयोगिता का अर्थ लिके आठ्वा कोश्चन सामान वस्तु किसे कहते हैं इसी का अत्वा निमनिस्तरी वस्तु किसे कहते हैं आंगे बढ़ते हैं नौमा कोश्चन देखते हैं उत्पादन फलन का क्या अर्थ है अत्वा में कुल उ किसे कहते हैं बार्मा कोश्चन है स्रमिक की मजदूरी दर किसे कहते हैं और अत्वा है पारिवारिक छेतरक किसे कहते हैं तेर्मा कोश्चन है मध्यावर्ती वस्तु किसे कहते हैं अत्वा पूजी गत वस्तु किसे कहते हैं 14. मुद्रा का अर्थ लिखे अत्वा व्यावसाइक बैंक किसे कहते हैं 15. समय मांग का अर्थ लिखे अत्वा गुणांक किसे कहते हैं 16. सकारात्मक तथा आधरसक अर्धसास्त्र में तीन अंतर लिखे अथ्वा वेश्टी अर्थ सास्थ की तीन विसेस ताई लिखे सत्रवा कोशचन है पून्फरतियोगिता की तीन विसेस ताई लिखे अथ्वा पूर्तिक को निर्धारित करने वाले तीन तत्त्व लिखे 19 कोशन है मुद्रा के प्राथ्मी कार को समझाए अत्वाव्यापारिक बैंक के तीन कार लिखे तो यह दोस्तो आपके कुछ important question है दोस्तो same real question उमेद करता हूँ वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा एक बार फिर से बता दें objective का answer हमने इसलिए नहीं बता है क्योंकि हमने objective का पूरा discussion एक वीडियो पे कर चुके है तो वहाँ पे आप लोग जाएए आपके पूरे objective क्लियर हो जाएंगे यहाँ पे हमने सिर्फ एक वार आपका revision करवा दिया दुआरा दिखा दिया तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा अच्छा लगा लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद